आपको मैं बताना चाहता हूँ, छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री विष्णु देव साय जी जो है बन चुके हैं। जी हाँ, और ये छत्तीसगढ़ के प्रथम आदिवासी नए मुख्यमंत्री हैं। तो छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बनते ही विष्णु देव साय जी का जो है सबसे बड़ा ऐलान जो है निकल कर आया है। आप लोगों के लिए सबसे बड़ी अपडेट जो है इस समय निकल के आ रहा है। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने जो है आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जो है नई घोषणा की है। सबसे पहले आपको मैं बताना चाहता हूँ कि किसानों का कर्जा माफ़ होने वाला है। जी हाँ, तो छत्तीसगढ़ के जितने भी किस, किसान हैं, आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि आप में से हर एक किसान अभी बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा चिंता में है, बहुत ज़्यादा तनाव में है कि हमारा बैंक में बहुत ज़्यादा कर्जा है, तो किस तरह से हमारा बैंक का लोन माफ़ हो पाएगा, किस तरह से हमारा बैंक का लोन जो है छूट हो पाएगा। तो अब आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि बिल्कुल अब परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। छत्तीसगढ़ में जो है आप लोगों को सबसे बड़ी राहत मिलने वाले है, आप लोगों के लिए सबसे बड़ी अपडेट होने वाली है। छत्तीसगढ़ में जो है किसानों का कर्जा माफ़ होने वाला है। जी हाँ, और आप से हर एक के लिए जो है ये सभी चीज़ें, आप से हर एक के लिए ये सभी अपडेट जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप से सभी के लिए ये सभी अपडेट जो है बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। इसके अलावा भी आपको मैं बताना चाहता हूँ कि 18 लाख गरीब परिवारों को भी आवास मिलेगा। 18 लाख गरीब परिवारों को आवास देने का काम जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा 18 लाख गरीब परिवारों को जो है खुद का घर खुद का छत देने का काम भी बीजेपी सरकार के द्वारा किए जाएंगे। इसके साथ जो है 25 दिसंबर को आपके जो है दो साल का बोनस का पैसा, 25 दिसंबर को आपके दो साल का बोनस का भी राशि आपके बैंक अकाउंट में सीधे पूरे के पूरे जो है पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। और ये छत्तीसगढ़ में आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री बनते ही विष्णु देव साय जी का जो है काफ़ी अच्छी अपडेट आप लोगों के लिए निकल कर आ रहे हैं। जी हाँ, जितने भी अपडेट जो है निकाले जाते हैं वापस से हर एक के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसके अलावा भी एक लाख पदों पर जो है छत्तीसगढ़ में नई भर्तियां भी होने वाली हैं। एक लाख पदों पर भी आप लोगों के लिए नई वैकेंसीज होने वाली हैं। एक लाख पदों पर भी आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण नई अपडेट भी निकल कर आने वाले हैं। तो बीजेपी सरकार के द्वारा, भारतीय जनता पार्टी के सरकार के द्वारा जितने भी अपडेट, जितने भी घोषणा पत्र आप लोगों के लिए निकाले गए हैं, जो मोदी की गारंटी है, जी हाँ, जितने भी वादे जो है भारतीय जनता पार्टी ने किए हैं, जो मोदी जी की, मोदी जी की, मोदी जी जो गारंटी, जो गारंटी, जो वादे दिए हैं, उन सभी वादों को जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा उन सभी वादों को जो है एक एक करके जो है पूरे किए जाएंगे। आपको बताना चाहता हूँ, छत्तीसगढ़ में नए सीएम बनते ही सबसे पहले प्रतिक्रिया विष्णु देव साय जी का था कि सबसे पहले तो उनके द्वारा जो है 18 लाख गरीब परिवारों को आवास देने की बात उनके द्वारा सबसे पहले कही गई थी। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में 18 लाख गरीब परिवारों को आवास देने की बात कही गई थी कि सबसे पहले जो कैबिनेट का बैठक होगा और कैबिनेट में जो प्रथम फैसला होगा वो होगा सबसे पहले 18 लाख गरीब परिवारों को आवास देना। तो अब जो है छत्तीसगढ़ में बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा जो है सबसे पहले काम यही की, यही किया गया है और प्रथम कैबिनेट की बैठक में भी ये चीज़ें निकल कर आ चुका है और प्रथम कैबिनेट की बैठक में भी ये फैसला हो चुका है। और छत्तीसगढ़ में सबसे पहले जो है 18 लाख गरीब परिवारों को जो है आवास मिलने वाला है। इसके साथ 25 दिसंबर को आपके जो है दो साल का बकाया बोनस का पैसा 25 दिसंबर को आपका जो है दो साल का बोनस का भी राशि आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाएँगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आप सभी के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। जी हाँ तो भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा जितने भी चीज़ें होती हैं, जितने भी अपडेट, जितने भी नोटिफिकेशन, जितने भी मैनिफेस्टो, जितने भी घोषणा पत्र आप सभी के लिए जारी किए जाते हैं, उन सभी घोषणा पत्रों पर, उन सभी वादों पर जो है काम किए जाते हैं। जी हाँ और भारतीय जनता पार्टी की सरकार गरीबों की सरकार है, युवाओं की सरकार है, आम जनता की सरकार है। हर एक वर्ग के लिए हर एक संभव प्रयास, हर एक तत्पर कोशिश किए जा रहे हैं, हर एक प्रयास मेहनत किए जा रहे हैं, जिससे सभी को जो है बेनिफिट्स मिल सके, सभी के सपने जो है पूरे हो पाए, सभी के ड्रीम्स जो है पूरे हो पाए। इन सभी के लिए जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा काम किया जा रहा है, ताकि आप सभी को जो है बेहतर से बेहतर लाभ दिया जा सके, आप सभी के जो है बेहतर से बेहतर फ़ायदा किया जा सके, आप सभी के सपने पूरे हो सके, आप ऐसे हर एक के जो है ड्रीम्स पूरे हो पाए। इन सभी के लिए जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा, इन सभी के लिए जो है भारतीय जनता पार्टी के सरकार के द्वारा आप सभी के लिए काम किए जा रहे हैं। जी हाँ तो आने वाले टाइम में और भी कहीं ज़्यादा, आने वाले टाइम में और भी कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण अपडेट आने वाले टाइम में और काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है अपडेट आप सभी के लिए होने वाला है। तो जितने भी अपडेट, जितने भी नोटिफिकेशन, जितने भी मैनिफेस्टो, जितने भी घोषणा पत्र जो होते हैं, उन सभी घोषणा पत्रों को, उन सभी वादों को जो है, जो भी घोषणा पत्र में जो भी वादे हैं, उन सभी वादों को जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा, उन सभी वादों को जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा पूरे किए जाते हैं। जी हाँ, जितने भी वादे, जितने भी ऐलान जो है बीजेपी के द्वारा किए गए हैं, उन सभी वादों को, उन सभी मैनिफेस्टो को, उन सभी घोषणा पत्र को एक एक करके जो है पूरे किए जाएँगे। देखिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा किसी भी चीज़ को पूरा करने में, लेकिन वो चीज़ पूरा होगा ज़रूर। एक लाख पदों पर अगर हम भर्ती परीक्षा की बात करें, एक लाख पदों पर जो है गवर्नमेंट जॉब्स की बात करें, एक लाख पदों पर नौकरियों की बात करें, एक लाख पदों पर जो है वैकेंसीज की बात करें, तो पूर्व आईएएस अधिकारी, पूर्व कलेक्टर ओपी चौधरी जी ने भी कहा है कि एक लाख पदों पर जो वादे, एक लाख पदों पर जो भर्ती परीक्षा के लिए बातें जो कही गई थी, एक लाख भर्ती जो बीजेपी गवर्नमेंट्स के द्वारा, भारतीय जनता पार्टी की सरकार के द्वारा, तो एक लाख पदों पर जो है भर्ती सिर्फ दो ही साल में जो है कंप्लीट कर दिए जाएँगे। ये जो है बीजेपी गवर्नमेंट्स का जो है कहना है, ये बीजेपी सरकार का जो है कहना है। जी हाँ, तो आने वाले टाइम में आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट होने वाला है। आने वाले टाइम में आप सभी के लिए बहुत ही चीज़ें महत्वपूर्ण होने वाले। तो जितने भी वादे हैं, जितने भी चीज़ें आप लोगों के लिए निकल कर आते हैं, वो सभी वादे, वो सभी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो आने वाले टाइम में आप सभी के लिए इतने महत्वपूर्ण घोषणा, इतने महत्वपूर्ण चीज़ें होने वाली हैं जितना कि आप लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा, जितना कि आप लोगों ने कभी उम्मीद नहीं किया होगा। आपके उम्मीद से कहीं ज़्यादा, जी हाँ, आपके उम्मीद से कहीं ज़्यादा आप लोगों के लिए वो सभी अपडेट जो है निकल कर आने वाले हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें होने वाली है। तो छत्तीसगढ़ में नए मुख्यमंत्री विष्णु देव साय जी के द्वारा काफ़ी महत्वपूर्ण ऐलान किया गया है। उनकी सरकार बनते ही सबसे पहले यही काम किया जाएगा, छत्तीसगढ़ के किसानों का कर्जा माफ़ किया जाएगा, 18 लाख गरीब परिवारों को आवास देने का काम होगा। 25 दिसंबर को दो साल का बोनस का पैसा, 25 दिसंबर को दो साल के बोनस की राशि आपके बैंक अकाउंट में सीधा जो है ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें और भी काफ़ी इम्पोर्टेंट जो है अपडेट आप सभी के लिए निकल कर आने वाले हैं आने वाले टाइम में। तो थोड़ा सा इंतज़ार आपको करना है और जितने भी अपडेट आप लोगों के लिए, जितने भी घोषणा पत्र जो जारी किए गए हैं, उन सभी वादों को, उन सभी घोषणा पत्रों को जो है एक एक करके उन सभी वादों को जो है पूरे किए जाएंगे। जी हाँ, तो हर एक कोशिश, हर एक संभव प्रयास आप लोगों के लिए होने वाला है। तो जब भी और कोई भी नोटिफिकेशन, जब भी और कोई अपडेट आएगा तो मैं आपको अवश्य रूप से बता दूंगा। I hope जितने भी जानकारी, जितने भी अपडेट मैंने आप सभी को बताया, सभी जानकारी आपको पसंद आया। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। कोई डाउट हो तो comment करना। तो चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके ही जाना। धन्यवाद।